हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज रात को सोने से पहले आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक यही है। कुछ स्पेशल तरीके से हम लोग आज की अपनी रीडिंग करेंगे। आपके पार्टनर क्या कुछ सोच रहे हैं, उनके रोमांटिक फीलिंग्स क्या हैं, उनके इमोशंस क्या हैं, क्या कुछ उनकी एनर्जीज है, फीलिंग्स है, सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं आज की अपनी इस रीडिंग में। तो मेरे साथ बने रहिएगा और इसमें हम आपकी भी एनर्जी को चेक करने वाले हैं। तो यस, आप लोग मेरे साथ बने रहिए। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। गाइड करें angels, universe and sisters. Okay, guide करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स। फोकस कीजिए आप कार्ड्स के ऊपर, ज़रा फोकस करेंगे तो कार्ड्स अच्छे निकल के आएंगे। ओके, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर क्या सोच रहे हैं अभी फ़िलहाल, गाइड करें एंजल्स। वाओ, डेटिंग का कार्ड है, वेरी नाइस। कंपैटिबिलिटी का कार्ड है। ओके, सो मेरी थोड़ी सी हेल्थ इश्यूज़ हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा कम बोलूँगी आज। एक्सप्लेन करूँगी, टेंशन नहीं, क्योंकि एंजल्स की जब गाइडेंस आती है तो मैं खुद को भी <laughs> रोक नहीं पाती हूँ। The destroyed feminine का कार्ड है। Okay, bottom of the deck forgiveness का कार्ड है। ठीक है, ओके, आ, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कार्ड में आपके कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना मुझे कुछ ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है जो कि है काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से माफ़ी वाली एनर्जी दिखाई दे रही है, जैसे कि आपके पार्टनर माफ़ी चाहते हैं आपसे। यस, ये जो पर्सन है अपनी गलतियों की माफ़ी भी चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके सामने अपना सर झुकाएं, आपके सामने जो है ये पर्सन माफ़ी मांगे, अपने जो मन की बातें हैं वो आपसे कहे। ठीक है, तो वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। यस, आपके पार्टनर जो है काफ़ी ज़्यादा अपने दिल से, दिमाग से, कहते हैं ना कि मतलब अपने आप को थोड़ा सा माफ़ करने की चाहत रखते हैं, यानी कि आपसे माफ़ी तो मांगता है हुए दिखाई दे रहे हैं ये पर्सन, लेकिन साथ ही साथ ये पर्सन ये भी एक्सपेक्ट करते हैं कि आप जो है ना इनको दिल से माफ़ करोगे, एकदम से दिल से, सिर्फ कहने के लिए माफ़ी नहीं चाहिए इनको।
आपके पार्टनर आपके साथ बैलेंस नहीं बना पाए हैं। इस पर्सन को ऐसा फील होता है, इस पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि ये पर्सन ने आपके साथ बैलेंस नहीं बनाया है। इस पर्सन ने आपके साथ रिलेशन तो रखा है लेकिन बैलेंस नहीं बना पाए हैं आपके पार्टनर, और इस बात का बेहद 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 दुख है इस पर्सन को। मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खुद से नाराज़ होते हुए दिखाई दे रहे हैं। खुद से जो है ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं, खुद से बहुत ज़्यादा जो है कहते हैं जैसे कि बेचैनी होती है कि यार ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है, लेकिन फिर क्या होता है, फुस हो जाता है। सो यस, ये पर्सन की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कि यस, आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा उदास है अंदर से, काफ़ी मन परेशान है, काफ़ी मन को परेशानी फील हो रही है आपके पार्टनर के मन में, ठीक है। आपके पार्टनर का दिल काफ़ी ज़्यादा बैठा बैठा जा रहा है, समझ में नहीं आ रहा है इनको कि कैसे जो है ये पर्सन अपने दिल की फीलिंग्स, अपने दिल के इमोशंस को है ना आपसे बताएंगे, ठीक है। सो वो एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। यस, मुझे फील हो रहा है कि आपके पार्टनर आपको कहीं दूसरी जगह भी ले जाने के बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि कहीं डेट पे जाने का प्लान भी ये पर्सन करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इनको लगता है कि थोड़ा सा डेट पे जाना तो बनता है, है ना, डेट पे जाना तो बनता है, यानी कि कहीं अकेले में समय बिताना आपके पार्टनर की एनर्जी दिखाई दे रही है, ये पर्सन सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इनका ये भी है कि यार डेट पे कैसे लेके जाऊँ, अगर किसी ने देख लिया तो बड़े पंगे हो जाएंगे, है ना। अगर किसी ने देख लिया, किसी ने यहाँ पे आ, जो भी है आ, एक तरीके से होता है ना कि किसी ने देख लिया तो फिर तो बड़े बड़े प्रॉब्लम्स खड़े हो जाएंगे। तो यस, ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम के साथ डील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इनका मन काफ़ी ज़्यादा है आपके साथ डेट पे जाने का, कहीं दूर जाने का, कहीं दूर आपसे रिलेशनशिप को अच्छा करने का, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है बैलेंस की एनर्जी। सो यस, मुझे दिख रहा है कि ये जो पर्सन है काफ़ी परेशान ज़रूर है, लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि जैसे कि रिलेशनशिप अच्छा हो सकता है, रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो सकता है। यस, मुझे दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर के अंदर कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें जो है ना काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हैं और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम के साथ होती हुई दिखाई दे रही हैं, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ टावर की एनर्जी है। यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे कि आप दोनों ही एक दूसरे के साथ कंपैटिबिलिटी बनाने की कोशिश करते हो, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लोग ऐसे हैं जो कि आप दोनों के बीच में फूट डालते रहते हैं। फूट मतलब कि आप दोनों को अलग करने की चाहत कोई ना कोई रखता ज़रूर है, किसी ना किसी की चाहत ज़रूर होती है कि आप दोनों में बने ही ना, आप दोनों एक दूसरे को देखो ही ना, एक दूसरे को जो है ना आप दोनों उस तरीके से डील ही ना करो, ठीक है। तो कोई ना कोई ऐसा है आपकी फैमिली में या फिर इनकी फैमिली में, इनके फ्रेंड्स भी हो सकते हैं जो कि आप दोनों को एक दूसरे के साथ नहीं देखना चाहते हैं, काफ़ी अलग देखना चाहते हैं। सो यस, मुझे दिख रहा है कि जिस तरीके के भी एनर्जी आ रही है, जो भी चीज़ें आ रही हैं यहाँ पे, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती हुई ये एनर्जी मुझे क्लियरली नज़र आ रही है। सो यस, मुझे, मैं देख पा रही हूँ कि यस आपके पार्टनर को जो है ना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक जो बेचैनी है, है ना, वो बेचैनी आपके पार्टनर को फील होती हुई दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर के अंदर कहीं ना कहीं वो बेचैनी, वो बेताबी तो है ही, साथ ही साथ ये पर्सन को ये सोच करके काफ़ी बुरा लग रहा है कि ये पर्सन चाहते हुए भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं, चाहते हुए भी ये पर्सन अपनी फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को आपके करीब नहीं ला पा रहे हैं या फिर आपको नहीं बता पा रहे हैं। सो कहीं ना कहीं वो चीज़ें जो है ना आपके पार्टनर को काफ़ी फ्रस्ट्रेट कर रही हैं, काफ़ी बेचैन कर रही हैं। और ये जो पर्सन है ना, अंदर ही अंदर, अंदर ही अंदर इनका जो मन है, है ना, बड़ा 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 मतलब प्रॉब्लम के साथ जो है ना ये चलता हुआ दिख रहा है। ठीक है, मैं देख पा रही हूँ कि ऐसा आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा परेशान होता हुआ ज़रूर दिख रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो ये जो पर्सन है ये ये सोच करके तकलीफ़ में आते हुए दिखाई दे रहे हैं कि यार क्यों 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 हम दोनों अलग हो गए। ठीक है, तो ये पर्सन क्यों, कैसे इन सारी चीज़ों में फंसे हुए हैं और ये पर्सन इन सारी चीज़ों में फंस करके अपने आप को स्टक नहीं करना चाहते हैं। सो यस, मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर को आपके साथ जिस तरीके का प्यार है, जिस तरीके की मोहब्बत है, वो प्यार मोहब्बत जो है ना आपके पार्टनर मिस नहीं करना चाहते हैं। जाहिर सी बात है कि आपके पार्टनर मिस क्यों करेंगे। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके साथ जो है आगे बढ़ने की चाहत इनकी लगातार है और इस चाहत में जो है ये पर्सन होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, पढ़ते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, सो ये दिखाई दे रही है energies. Okay, four of cups. एक तो यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपकी खूबसूरत सी अदाएँ, आपकी खूबसूरत सी बातें, आपकी पॉजिटिव सी बातें, या आपका अट्रैक्शन आपके पार्टनर से बर्दाश्त नहीं हो रहा है। कहीं ना कहीं देखिए आपके पार्टनर का मन काफ़ी बेकाबू हो रहा है, मन बहुत परेशान हो रहा है। आपके पार्टनर का मन, आपके पार्टनर का दिल काफ़ी बेकाबू हुआ जा रहा है और ये बेकाबू सा मन, बेकाबू सी एनर्जी काफ़ी ज़्यादा इनको बेचैन कर रही है। आपके अंदर भी जो है बेचैनी हो रही है, लेकिन आपके पार्टनर के अंदर भी डबल बेचैनी हो रही है। कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है अफसोस तो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं कि अरे यार मैंने उसे खो दिया, इतनी खूबसूरत पर्सन को, इतनी मैच्योर पर्सन को खो दिया और ऐसे पर्सन को खो दिया जिसे जो है ना, जिसे जो है ना चाहत होनी चाहिए मुझे, उसके, उसकी चाहत को मैंने भुला दिया। सो यस, ये जो पर्सन है इनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, बहुत ज़्यादा बेचैनी हो रही है, अंदर ही अंदर फ्रस्ट्रेशन में जा रहे हैं ये पर्सन, अंदर ही अंदर जैसे डूबते चले जा रहे हैं ये पर्सन। मन बहुत परेशान है, दिल बहुत परेशान है, ये पर्सन करे तो करे क्या, कैसे करे, चीज़ें समझ में ही नहीं आ रही है कि यार कैसे करना है तो कैसे करना है। तो कहीं ना कहीं इनका जो मन है ना बहुत बेकाबू हुआ जा रहा है, बहुत ही ज़्यादा बेकाबू। ये पर्सन का मन, इस पर्सन का दिल इतना ज़्यादा बेकाबू हुआ जा रहा है कि मतलब अपने मन पे कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं।
आपको खोने का दुख बहुत है, आपको खो दिया है इस पर्सन ने। इनको लगता है कि आपको बहुत बहुत दिल से रिजेक्ट किया था इस पर्सन ने और आपने अपने आप को वहीं से मोड़ लिया, लेकिन इस पर्सन की चाहत वहीं से स्टार्ट हुई और वहीं से आप काफ़ी अट्रैक्टिव लगे। आपके नैना बड़े अच्छे हो सकते हैं, आपकी मुस्कान बहुत अच्छी हो सकती है, आपके बाल बहुत अच्छे हो सकते हैं, जिसके ये पर्सन दीवाने होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। ठीक है, मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर का मन काफ़ी बेचैन है, काफ़ी परेशान है और कहीं ना कहीं ये पर्सन मन बेचैन होने के बाद से इस पर्सन ने ने अपना डिसीज़न लेना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे दिख रहा है नाइन नाइन ऑफ कप्स के एनर्जी के अनुसार से इस पर्सन ने अपना डिसीज़न लेना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे दिख रहा है कि इनको कहीं ना कहीं लाइफ में आगे तो बढ़ना होगा, इनको कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों में आगे बढ़ना होगा। ठीक है, ये पर्सन का दिख रहा है कि ये पर्सन कहीं ना कहीं मन को तसल्ली देते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने आप को तसल्ली देते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपने आप को कहते हैं ना कि जैसे कि मेंटेन करना है ना, तो वो मेंटेनेंस मुझे नज़र आ रही है कुछ चीज़ें। ठीक है, सो यस, मुझे दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में थोड़ा सा है ना लाइफ को स्टेबल करने की चाहत काफ़ी ज़्यादा होती हुई दिखाई दे रही है। ठीक है, ये पर्सन का मन इतना ज़्यादा है कि ये पर्सन जो है ना अपने आप को थोड़ा सा आ, कहते हैं ना कि अपने आप को बेचैन करना या अपने आप को थोड़ा सा जो है ना कहते हैं ना कि अपने आप को थोड़ा सा कंट्रोल करना, वो एनर्जी दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर का ये भी हो रहा है कि यार चलो अब फ्यूचर कहाँ है, कैसे है, निराश होकर के जो कहते हैं ना कि अपना रास्ता ढूंढते हैं, तो वो एनर्जी भी दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर कि यस, ये जो पर्सन है निराश हो तो गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों का सामना करते हुए आपके पार्टनर मुझे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर ने आपको आपको बहुत तोड़ा है, आपके दिल को बहुत तोड़ा है, आपको बहुत तकलीफ़ दी है, आपको बहुत बेचैन किया है, आपको कहीं ना कहीं जो बेचैनी है ना वो बहुत परेशान करती है। ठीक है ना, वो बेचैनी वो वो एकदम बेताबी बहुत परेशान करती है। और मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर के अंदर वो बेताबी, वो बेचैनी है ना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा असर कर रही है। ठीक है, ये पर्सन का इन और आउट, इन और आउट करना भी आपको बहुत तकलीफ़ दिया है, आपके पार्टनर को ये पता है। ठीक है, और आपके पार्टनर को ये बहुत अच्छे तरीके से पता है कि इनका इन और आउट करना किस तरीके से आपको तकलीफ़ देता है या किस तरीके से आपको दर्द देता है, कितनी बेचैनी देता है। ठीक है, ये पर्सन को बहुत अच्छे तरीके से पता है। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा आपको इग्नोर करते हैं, है ना, काफ़ी इग्नोर करते हैं। आपके कॉल को, आपके मैसेज को इग्नोर कर दिया, आपके आपके सवालों के जवाब नहीं देने हैं। कई कई बार आप हज़ार कॉल कर लो लेकिन फिर भी एक ये पर्सन एक कॉल बैक नहीं करते हैं। ठीक है, तो वो एनर्जी दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर अपने आप को इग्नोर करते हैं, बहुत टाइम ऐसा होता है कि अपने आप को इग्नोर करना पड़ता है इनको। ठीक है, तो वो एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कि यस, आपके पार्टनर को इग्नोर करना है और इग्नोर करते हुए आपके पार्टनर मुझे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो यस, मुझे दिख रहा है कि आप आप आपसे जो है ये पर्सन अपनी सारी इन सारी गलतियों की माफ़ी मांगना चाहते हैं आपके पार्टनर, क्योंकि इन्होंने तो आपको बहुत तकलीफ़ दी है, इन्होंने तो आपको बहुत दर्द दिया है, आपको बहुत रुलाया है, ठीक है। सो ये एनर्जी दिखाई दे रही है मुझे। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, गाइड करें एंजल्स, आपके लिए कार्ड निकालते हैं, गाइड करें angels, universe, ancestors. Okay okay, abundance का कार्ड है, मैच्योरिटी, ओके, स्पिरिचुअल मैच्योरिटी का कार्ड है, the silver waterfall, the divine masculine का कार्ड है। ये आपकी एनर्जी है, बॉटम ऑफ द डेक है, representing yourself. Okay, so यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि आपने अपने आप को काफ़ी हील किया है, आपने अपने आप को काफ़ी ज़्यादा हील किया है, आपने अपने आप को काफ़ी मेंटेन भी रखा है, काफ़ी मेंटेन रखते हुए दिखाई दे रहे हो। आपकी एनर्जी मुझे काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। ऐसा दिख रहा है कि आप पॉजिटिव वे में सारी चीज़ों को ले रहे हो, पॉजिटिव वे में सारी चीज़ों को लेते हुए दिखाई दे रहे हो। और मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आप अपने लाइफ को थोड़ा सा मेंटेन इसलिए भी कर रहे हो क्योंकि आपको लगता है कि रिलेशनशिप सही होता है तो सारी कुछ चीज़ें सही होती हैं। सो यस, मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर का मन काफ़ी परेशान है, आपके पार्टनर का मन काफ़ी परेशान है, लेकिन आप अपने आप को थोड़ा सा मेंटेन कर रहे हो, थोड़ा सा मेंटेन करते हुए दिखाई दे रहे हो। अबंडेंस का कार्ड है जो कि दिख रहा है कि आप अपने जो है बिजनेस में, जॉब में, करियर में फोकस करते हुए दिखाई दे रहे हो। आप अपने आप को इस पर्सन के सामने जो है ना गिरता हुआ नहीं देख सकते हो, या कहे तो आप जो है ना इस तरीके की निगेटिव वाइब के साथ नहीं रह सकते हो। आपने डिसीज़न लेना स्टार्ट कर दिया है, आपने डिसीज़न लिया है कि आपकी लाइफ में आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी आपका करियर होगा, आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी आप होगे, ठीक है। सो वो एनर्जी दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस, लाइफ को थोड़ा सा चेंज करना बनता है एट ऑफ कप्स की एनर्जी के अनुसार से। एट ऑफ कप्स की एनर्जी भी बता रही है कि यस, आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा भारी ज़रूर है, लेकिन आप जो है ना, देखो आपकी भी मजबूरी है, आप भी खुशी खुशी तो नहीं बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो, आपकी भी मजबूरी दिखाई दे रही है कि आप भी यहाँ पे परेशान हो, आपका भी मन परेशान है, आपका भी दिल परेशान है, आपको भी समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे क्या करना है, कैसे क्या नहीं करना है, है ना। तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को जो है ना आप भी ऑब्ज़र्व कर रहे हो, कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को जो है ना आप भी देख रहे हो।
सो yes yes, मुझे दिखता है कि आप अपने पार्टनर को थोड़ा सा डिस्टेंस देना चाहते हो, यानी कि डिस्टेंस में रखना चाहते हो, टाइम देना चाहते हो, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि आप मजबूरन अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो और सोच रहे हो कि मुझे बढ़ना ही पड़ेगा, मजबूरन में ही सही लेकिन मुझे आगे बढ़ना पड़ेगा। So yes, four of swords, आप अपनी स्टडी के ऊपर फोकस कर रहे हो, आप अपने वर्क के ऊपर फोकस कर रहे हो, क्योंकि आपके अंदर मैच्योरिटी दिन प्रतिदिन जो है ना बढ़ रही है, ठीक है। मैच्योर लेवल, आप मैच्योर हो रहे हो, बहुत ज़्यादा मैच्योर हो रहे हो और मैं देख पा रही हूँ कि यही मैच्योरिटी आपको आगे जाके काम करेगी, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि काफ़ी मैच्योरिटी, काफ़ी मैच्योर लेवल की एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है। और ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा बेकाबू हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा बेकाबू। आपके पार्टनर एक तरीके से मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर का मन इतना ज़्यादा बेकाबू हो रहा है, इतना ज़्यादा बेचैन हो रहा है कि मतलब उसकी कोई हद नहीं है, ठीक है। आपके पार्टनर कहीं ना कहीं अपने आप को बहुत ज़्यादा एक जैसे कि फेलुअर वाली एनर्जी को फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर अपने आप को थोड़ा सा देखते हुए दिखाई दे रहे हैं। मैं देख पा रही हूँ मैच्योरिटी के कार्ड के साथ साथ फोर ऑफ सॉर्ड्स के कार्ड क्लियर दिखाई दे रहे हैं कि यस, आपके पार्टनर को आपका जो कहते हैं ना कि आ, मतलब तकलीफ़ देना, दर्द देना, बेचैन करना, सो ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप यही सोच रहे हो कि अब कुछ नहीं होगा तो क्या करूँगा या क्या करूँगी, लाइफ में आगे बढ़ूँगी, क्योंकि कहीं ना कहीं आप ना अपने आप को स्टेबल नहीं कर पा रहे हो, आप अपने आप को आगे नहीं लेके जा पा रहे हो। कहीं ना कहीं आपका जो माइंड है वो डिस्टर्ब होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिस्टर्बेंस मुझे नज़र आ रही है। कहीं ना कहीं जो है ना आ, आपके पार्टनर का जो माइंड है वो डिस्टर्ब होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि वो मेरे बारे में नहीं सोचता है उतना, ठीक ठीक, लेकिन आप इतना ज़्यादा सोचते हो अपने पार्टनर के बारे में। देखो, आप अपने पार्टनर के बारे में काफ़ी ज़्यादा सोचते हो। यहाँ पे ये भी लगता है जैसे कि आपको लगता है जैसे कि ये पर्सन तो अपनी लाइफ में खुश है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहा है और मैं कहीं ना कहीं उसी के बारे में सोचे जा रही हूँ। वो खुश है अपनी लाइफ में, वो तो मज़े ले रहा है, मज़े कर रहा है, पार्टी कर रहा है, इंजॉय कर रहा है फुल्ली अपनी लाइफ को। मैं यहाँ पे टेंशन में बैठी हूँ क्योंकि आपको लगता है कि यार इसको कोई एहसास ही नहीं है, इसको कुछ है ही नहीं, ठीक है ना, इसको कोई एहसास नहीं है, आपके होने ना होने से इसे कोई मतलब नहीं है। सो यस, मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को अंदर ही अंदर जो है ना बेचैनी, आपके पार्टनर के अंदर अंदर ही अंदर बेताबी मुझे नज़र आ रही है। आपके पार्टनर का मन काफ़ी बेचैन हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा बेचैन, और कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है ना आपको लेकर के ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, अपने आप के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये ट्रस्ट जो है ना, ट्रस्ट की एनर्जी नज़र नहीं आ रही है मुझे, ऐसा फील हो रहा है कार्ड में।
यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ जो है इंजॉय करना बनता है और इंजॉय करके आपको, है ना, आपके साथ लाइफ को थोड़ा सा जो कहते हैं ना कि सही तरीके से देखना, सही तरीके से फील करना। सो ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अलग किस्म के इंसान हो, यानी कि कहें तो आप दोनों को ही कभी-कभी निगेटिविटी फ़ील होता है, आपको भी बहुत ज़्यादा कभी-कभी निगेटिविटी फ़ील होता है। आपको भी लगता है कि यार हम दोनों के रिश्ते में किसी ने बुरी नज़र लगा दी है, किसी ने गंदी नज़र, किसी की गंदी नज़र हमारे रिलेशनशिप पे पड़ गई है। क्योंकि आपका रिलेशनशिप तो बहुत अच्छा था पहले, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, बहुत ही प्यारा सा रिलेशनशिप था, लेकिन इसमें क्या है कि आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े होते गए होते गए, आपको किसी और ने कंट्रोल किया, इनको किसी और ने कंट्रोल किया और किसी और के बहकावे में बहुत सारी बातें ऐसी ऐसी बोल गए जो कि नहीं बोलना चाहिए था। सो, आप दोनों के बीच में हज़ार तू तू मैं मैं हो, लेकिन फिर भी आप दोनों क्या होते हैं, आप दोनों फिर किसी न किसी टाइम एक दूसरे से बात करते ज़रूर हैं। क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि जब जब वो थर्ड पार्टी आप दोनों को खुश देखता है तब तब आपकी खुशी में आग लगा देता है, ठीक है। लेकिन फिर भी आप दोनों जो है ना उन सारी बातों को इग्नोर करके एक दूसरे से बातें करने लगते हो, एक दूसरे से बात करते हो, ये भी एनर्जी दिखाई दे रही है। यस, ये पर्सन सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि आप सोचते हुए दिखाई दे रहे हो कि यार क्या है ये, थर्ड पार्टी है या क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आ, मतलब कि समझ नहीं आ रहा है कि करना क्या है। क्योंकि यहाँ पे आपका दिल, आपका मन काफ़ी ज़्यादा परेशान है, काफ़ी होपलेस हो गए हो, काफ़ी होप ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही है मुझे आपकी, एकदम से होपलेस होते हुए दिखाई दे रहे हो, होप ख़त्म हो रही है और समझ में नहीं आ रहा है कि आप जियोगे तो जियोगे कैसे, ठीक है ना। एकदम से एक जगह जो कहते हैं ना कि लाइफ पूरी तरीके से बर्बाद है ना, तो वो एनर्जी दिखाई दे रही है, लाइफ पूरी तरीके से बर्बाद होती हुई दिखाई दे रही है। और कहीं ना कहीं ये जो बर्बादी है ये आपका जो है फ्यूचर बर्बाद कर देगी, ऐसा आपको फील हो रहा है, ठीक है। तो ये दिख रहा है कि यस, आपको आपके पार्टनर का ईगो, आपके पार्टनर का एटीट्यूड बर्दाश्त नहीं हो रहा है और आपको लगता है कि ये पर्सन जो है ना पता नहीं क्या करेगा, क्या नहीं करेगा, कैसे करेगा, कैसे नहीं करेगा, रिलेशनशिप सही भी होगा कि नहीं होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा है आपको। कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि अनएक्सपेक्टेड है, कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही हैं, ठीक है। तो वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। सो यस, मुझे दिख रहा है कि आप बहुत निराश हो गए हो इस रिश्ते को लेकर के, इस एनर्जी को लेकर के, इस इस लाइफ को लेकर के, ठीक है। तो वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं आपके कार्ड्स में, ठीक है। सो ये क्लियरली दिख रहा है कि यस, आपको और आपके पार्टनर के बीच में थोड़ा सा कहते हैं ना कि अनएक्सपेक्टेड है ना, अनएक्सपेक्टेड जो भी है वो है, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं आपके कार्ड्स में, ठीक। चलिए देख लेते हैं कि आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। नेक्स्ट एक्शन क्या होगा मेरे व्यूअर्स के पार्टनर का। मैं रीडिंग थोड़ी आज छोटी करूँगी क्योंकि बोलने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। काफ़ी वीक हो गई हूँ मैं, बहुत वीकनेस हो गई है मुझे। <laughs> सो, बहुत वीक फील कर रही हूँ, इसलिए थोड़ी सी आवाज़ भी मेरी लो आ रही है। गाइड करें एंजल्स, नेक्स्ट एक्शन क्या होगा मेरे व्यूअर्स के पार्टनर का। ओके, the world का कार्ड है। नेक्स्ट सेक्शन में क्लियरली दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर का रियूनियन होगा। रियूनियन वाली एनर्जी दिखाई दे रही है, रियूनियन होते हुए दिख रहा है आपके और आपके पार्टनर के बीच में। बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा जो है एहसास आता हुआ दिखाई दे रहा है। और मुझे ये भी दिख रहा है थ्री ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। सो थ्री ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड भी क्लियर बता रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में ये प्यार मोहब्बत वाली जो बातें हैं, जो चीज़ें हैं, ये आगे बढ़ेंगी, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि थर्ड पार्टी है तो है, क्या हुआ, थर्ड पार्टी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे दिख रहा है कि जब दिल से दिल मिले हैं ना तो दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता है, किसी में इतनी दम नहीं है कि वो अलग कर पाए, ठीक है। तो दिल से दिल का नाता है। सो यस, आपके पार्टनर और आप दोनों काफ़ी स्टक हो गए हो, काफ़ी इस रिश्ते को लेकर के, एक्शन को लेकर के काफ़ी स्टक हो और स्टक फील कर रहे हो। सो यस, मुझे दिख रहा है कि आपके रिश्ते में एक काफ़ी ज़्यादा बदलाव आएगा। ऐसा दिख रहा है कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है तो वो थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट भी ख़त्म हो जाएगी आप दोनों के रिश्ते से, और बहुत जल्दी ख़त्म होगी, बहुत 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 जल्दी, ठीक है। ये जो रिश्ता है ये काफ़ी अनमोल है, काफ़ी प्यारा है और इस रिश्ते में जो है ना एक बहुत ही खूबसूरत सी न्यू बिगनिंग के साथ साथ एक बहुत ही प्यारा सा गुड न्यूज़ भी आता हुआ दिखाई दे रहा है। गुड न्यूज़ ये होगा कि या तो ये पर्सन आपको प्रपोज़ करेंगे, या फिर अगर आप इनकी वाइफ हैं या फिर आप उनके हस्बैंड हो तो यस, नए मेहमान की आने की जो है ना खुशखबरी आपको मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि जो अनएक्सपेक्टेड था न्यूज़ वो आपको मिल सकता है। थोड़ा सा मन परेशान रहेगा बट कोई नहीं, यहाँ पे दिख रहा है कि सारी चीज़ें सही हो जाएंगी, सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी। सो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे कि आपके पार्टनर आपके करीब आएंगे, आएंगे, ज़रूर आएंगे, ठीक है। तो आप टेंशन नहीं लो यहाँ पे, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग यही बता रही है मुझे। सो आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।